स्कार मित्रों आपके अपनी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है सूरी ग्रहन्ड 25 अक्टुम्बर को भारत के कौन कौन से राज्यों में दिखाई देगा ग्रहन्ड का समय क्या होगा गर्वती मैलाओं पर क्या असर प्रभाव डालेगा और रासियों पर क्या प्रभाव पढ़ेगा आपकी रासि पर भी प्रीत प्रभाव पढ़ रहा है तो क्या करना होगा सूरी ग्रहन्ड की जानकारी आपको पूरी इस वीडियो में मिलेगी वीडियो के लास तक बने रहें चैनल में नहीं तो चैनल को करने सब्सक्राइब आपको बता दें साल 2022 का अंतिम सूर ग्रेंड 25 अक्टुमबर को लगने जा रहा है आपको बता दें ग्रेंड की कुल अवदी 4 गंटे 3 मिनट की रहने वाली है यह सूर ग्रेंड दो पेर दो बज़ कर 29 मिनट से सुरू होगा और 25 अक्टुमबर साम 6 बजे 32 मिनट को सूर ग्रेंड की समापती होगी यह सूर ग्रेंड भारत के सभी राज्यों में दिखाई देगा यह सूर ग्रहन आपको भारत के कई जगाओं में नजर आएगा जैसे दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई, पटना, कई बड़े सहरों में सूर ग्रहन को देख पाएंगे लगबक साम के चार बसे च्छे बजे के बीच में आंसिक प्रभाव भारत में दीखने को मिलेगा नासा के वग्यानिकों ने चेतावनी जारी की है, सूर ग्रहन को अपनी खुली आँखों नंगी आँखों से ना देखें क्योंकि सूर की जोहानी का रख किरने हैं वो आपकी आँखों में जा सकती है इस ग्रहन के दोरान सभी भारती महिलाओं को सभी गर्बती महिलाओं को कुछ साओधानिया बरतनी होंगी बात कर लेते हैं फिर आपको रासियों के प्रभाव की जानकारी देंगे सूर ग्रेंड के दोरान घर से विलकुल बाहर नहीं निकलना है अपने पेट के हिस्से पर गेरू लगाएं मानता है कि ऐसा ना करने पर बच्चे को असर पाता है सूर ग्रहन के दोरान गर्वती महिलाओं को सबजी काटने या किसी भी यंतर का प्रयोग नहीं करना चाहिए यहां तक कि आपको मुबाइल का भी प्रयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसी मानता है कि ऐसा करने से बच्चे पर सारी रिक विकरती आ सकती है सूर गहन के दोरान महिलाओं को किसी भी प्रकार की सिलाई, गुडाई, बुनाई, किसी प्रकार का काम नहीं करना है सूर गहन के दोरान खाने के अंदर तुलसी का पत्ता डाल दें ताकि खाना सुद बना रहे और गर्बती मैलाओं को छोड़कर बाकी किसी को भी सूर ग्रहन के दोरान पुछ भी नहीं खाना चाहिए ऐसे में आपको खाने के जरीये नुकसान पहुंच सकता है यदि बात करें जो 30 सास्त के अनुसार सूर ग्रहन से 12 घंटे के पहले से सुदक लग जाएगा सुदक काल में आपको कई बातों का ध्यान रखना होगा वहीं बात कल लेते हैं रूस रासियों पर ग्रहन के प्रभाव की करक रासी सूर ग्रहन पर इन पर सुप प्रभाव पढ़ने वाला है इन रासी वालों के अठक हुए काम पूरे होंगे हर कारे में सफलता मिलेगी वहान भूमी खरी सकते हैं धन लाब होगा सियह रासी सूर ग्रहन के दौरान इस रासी पर काफी फाइदा होने वाला है कहीं से अटका हुआ धन आपको मिलने की संका है आपको धन लाब होगा नौकरी पैसा लोगों को तरक्की का फाइदा मिल सकता है कारे में सफलता प्राप्त होगी वैपार में मुनाफ़ होगा विदेश वैपार से आपको सफलता मिल सकती है धनू रासी वाले लोगों के लिए वी या ग्रेंड काफी सुब होने वाला है इस रासी वालों को धन का लाब मिलेगा कहीं धन निवेस करनी की योजना बना रही है तो वहां से अच्छा मुनाफ़ा मिल सकता है विदे स्यात्रे के योग बन रही है मीन रासी इन रासी वालों को धन प्राप्ती हो सकती है मीन रासी के लिए ग्रेंड बहुती फल दायक माना गया है इन रासी वालियों को अचानक से कहीं से भी धन की प्राप्ती हो सकती है कही तरह के कारे पूरे होंगे भागे का पूरा साथ आपको मिलेगा इन रासीinação के लावा बाकी रासीओं पर सूर्ग रहन का बिप्रित प्रवाव पड़ सकता है ऐसे में शूर्ग रहन के दौरान आपको दान्यपूनिकस काम करना चाहिए भगवान का जाप करते रहना चाहिए ताकि आपको इसके असुप फल से बचा जा सके आपकी कौन सी रासी है आप ये भी कमेंट करके बताएं चैनल में नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें